ये बताइए, यहाँ पर देख रहा हूँ नदी के किनारे बहुत ज़्यादा मतलब जलस्तर ऊपर हो चुका है, नदी में उफान आ गया है, तो आप लोग कैसे इस पार से उस पार जाते हैं?
पुल यह ऊपर आवत पानी, जब देखा तो नदी बाढ़ जाते हक मनई वहाँ ना जाते न हक मनई यहाँ रह पावे।
कहे थे तो यहाँ से लगभग कितने गांव के लोग, मतलब कई गांव के लोग इधर से उधर आते जाते होंगे?
अरे वो पूरा ईरान ठकुरैया आवत है।
हाँ, लगभग कितने लोग स्कूल के लड़के भी आते जाते हैं इधर से?
हाँ पूरा हाँ मार्गू वहाँ पूरा लड़कियाँ मार्गू उर्गू पूरा हर जाते ना हो।
हाँ, अच्छा,
यह जमीन बा, ये खेत रहा पेड़ देने हर का करी।
हम्म, अच्छा
यह गाँव वाले एक राय ना बैठे भैया हो का करत हैं।
अच्छा, हर साल यहाँ पर बाढ़ आता है।
हाँ,
तो लोग कैसे आते जाते हैं इससे?
कहाँ आवत नहीं बंद
हम्म।
तो
साय पूजा की आवत से जाते हैं।
तो इसके लिए आप लोगों ने कभी किसी से कहा पुल वगैरह बनवाने के लिए?
हम्म? अरे गाँव में ही भैया एकदम आ रहा नहीं हवा चकर हवा कहते वहाँ ले गए रहे, वहाँ बन गई, यह ना बने। हमार बूढ़ा पर कहना के सुनबा न करे भैया होला। कल युग में अपन अपन देखत है कि हमारी बुद्धि चल न पढ़ा नहीं लिखे तो गांव वाले कैसे जाए लायक हैं।
पानी ऊपर तक।
और मैं खबर तो काहे के न हो भैया, गांव भर बांध ले जित कल काहे के न बन जाए।
इस वक्त हम जौनपुर जनपद के बदलापुर विधानसभा क्षेत्र के कस्तूरी गांव में मौजूद हैं। यहाँ से गुजरी पीली नदी, ग्रामीणों यहाँ करीब दर्जनों ग्रामीणों का प्रतिदिन गुजरना होता है और इस वक्त यहाँ का नज़ारा आप देख सकते हैं, पूरी, पूरी तरह से यह नदी अपने उफान पर है, उग्र रूप में, और यहाँ से पूरी तरह से बाधित हो गया है मार्ग। और इस मार्ग से आ, कई बच्चे, छात्र छात्राएं व ग्रामीण अक्सर गुजरा करते हैं और मार्ग बाधित होने की वजह से इन्हें कई किलोमीटर दूर जा कर के फिर उसके बाद बदलापुर पहुंचते हैं। तो यहाँ पर कुछ ग्रामीण व छात्र छात्राएं मौजूद हैं, मैं इनसे जानना चाहता हूँ, यह हर वर्ष इसी तरह से इस मार्ग पर बाढ़ आता है या इसी वर्ष आया है? जो यह पुल बना है जो डूब गया है, इसके लिए कभी आपके क्षेत्र में जो जनप्रतिनिधि आए उसके लिए आपने इस समस्या से अवगत कराया या आपकी क्या समस्याएं हमें बताने का प्रयास करेंगे? तो आप बताइए, यहाँ पर आपका कौन किस गांव के निवासी हैं, कहां से आप गुजरते हैं, आपको क्या समस्या है?
हम दुगौली खुर्द के निवासी हैं, इधर से आते जाते हैं और हमें यही समस्या है कि यहाँ पे जब बारिश होती है तो बाढ़ आ जाती है। इस बाढ़ आने की वजह से हम सब बहुत पंद्रह किलोमीटर दूर से आते जाते हैं, हमें बहुत दिक्कत होती है। हम यही आग्रह करते हैं कि ये पुल बनवाया जाए ताकि हमें आने जाने में दिक्कत ना हो।
तो इसी वर्ष यह हाल है यहाँ इस नदी के कि हर वर्ष इसी तरह से बाढ़ यहाँ पर आता है?
हर वर्ष यही होता है, हर वर्ष यही बाढ़ आता है और हमें वहाँ से आना जाना पड़ता है बहुत दूर से।
ठीक है, आपका नाम क्या है?
वंदना गौतम,
कहाँ शिक्षा ग्रहण करने जाती हैं?
संत बहादुर पीजी कॉलेज।
ठीक है, धन्यवाद। यहाँ पर और भी छात्राएं हैं, इनसे भी थोड़ा जानना चाहता हूँ। आप अपनी समस्या बताइए, इस मार्ग से आप लोग कितने समय से गुजर रहे हैं और क्या दिक्कत है थोड़ा?
जब पैदा हुई तब से गुजरी थी।
हाँ, मतलब बचपन से ही इस मार्ग से आ जा रही हैं, तो यह समस्या को लेकर आपने अपने गांव में जो जनप्रतिनिधि आए उनसे अवगत कराया या नहीं, इसके बारे में थोड़ा बताइए।
हाँ। कराए हैं पर हुआ नहीं।
जी, वो कोई कुछ सुधरने वाला नहीं।
नहीं, कुछ सुधरा नहीं।
तो आप लोग यहाँ से कितने दूर घूम करके किस विद्यालय में पढ़ने के लिए जाते हैं बताइए?
हम लोग यहाँ से पंद्रह किलोमीटर दूर होके जाते हैं बदलापुर संत बहादुर पीजी कॉलेज में पढ़ने के लिए।
जी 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 तो यहाँ से आ, कितने गांव के लोग आ, करीब आते जाते होंगे?
बहुत दूर दूर के लोग आते हैं, बहुत गांव के लोग आते हैं।
तो कुछ नहीं हुआ।
नहीं हुआ।
तो आप क्या शासन प्रशासन से आप लोग क्या मांग करना चाहते हैं?
मांग यही करना चाहते हैं कि जल्द से जल्द ये पुल बनाए, बना बन जाए।
ठीक है, आपका नाम क्या है?
अंतिमा यादव।
जैसा कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर पूरा ग्राम ग्रामीण जो है इस समस्या से एकदम से पीड़ित नज़र आ रहे हैं और यह नदी जो है अपने विकराल रूप धारण किया हुआ है। फिलहाल अगर इस मार्ग से अगर कोई छोटे बच्चे अगर गुजरते हैं तो यहाँ पर दुर्घटनाएं या उसमें डूबने की संभावना अधिक है। इस पर हमारा यही आग्रह है कि जो भी क्षेत्र के जनप्रतिनिधि हैं इस समस्या पर ध्यान दें और यहाँ पर जो भी समुचित व्यवस्था हो या पुल निर्माण हो उसको पूरा करवाने का प्रयास करें। तो यहाँ पर कुछ ग्रामीण उपस्थित हैं, हम इनसे जानना चाहता हूँ यह पुल न बनने वजह से या इसमें जो बाढ़ आई हुई है इसके विषय में क्या समस्या है, थोड़ा बताने का प्रयास करते हैं। हाँ चाचा बताइए, यहाँ पर आप लोग कहाँ जुटे हुए हैं?
बहुत परेशानी, बाढ़ से परेशानी हमेशा ही बाटे। खेती फसल धान के सब डूब जात बा। और आवागमन तियरा इनामीपुर दुधौड़ा बहरीपुर तक मतलब यह कुही कला अटौली दुगौली सब मतलब पूरा आवत हैं, सबका आवागमन ठप बाटे भैया। और हमारे सब तो फसल डूब जात बा, गोरू बछरू मरत हैं खाए बिना। यह तो समस्या बा, न पुल बनत बा न कौनो वही होत बा। कम से कम आवागमन आव हमहू सब जाए तो और सब आवतेन और का यह कुल परेशानी है।
तो इस पुल निर्माण के लिए आप लोगों ने कभी किसी जनप्रतिनिधि से कहा है या नहीं?
बहुत जने से कहे ही कहियो एकर सर्वे हो चुका बा, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई। कितना विधायक सांसद सब आए के हैं, कितना अधिकारी आए है, नक्शा बने के लिए गए हैं, लेकिन कुछ नहीं भी आज दिन तक जाना
तो इसी तरह से आप देख सकते हैं ग्रामीण काफ़ी परेशान दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर कुछ और लोग मौजूद हैं, मैं इनसे जानना चाहता हूँ।
और न कुछ होबे
आप यहाँ पर थोड़ा समस्या सब बताएं।
हम दुगौली कला के निवासी हैं। हम लोगों को बहुत दूरी से घूम के शाहपुर पुल से होते हुए बदलापुर जाना पड़ रहा है डेली, इस पुल के डूब जाने से।
तो
लगभग कितने गांव को यह पुल जोड़ता है?
अरे बीस पच्चीस गांव कम से कम, रतासी, मेढ़ा, दुधौड़ा जो है, दुगौली कला, दुगौली खुर्द, अटौली होते हुए।
अरे बहुत गाँव है।
जिस तरह से यहाँ पर अभी नदी दिखा रहा है उफा अपने उफान पर है, तो हर वर्ष इसी तरह यही हाल रहता है किसी बार?
हर हर साल हर साल हर साल यही हाल है।
तो इसके तो इसके लिए कभी आप लोगों ने किसी से बात कही?
अरे यहाँ तक कि यहाँ पुल बनने के लिए पास भी हुआ था, फिर उसके बाद दूसरे जगह चला गया, पता नहीं कैसे।
तो देख रहे हैं यहाँ के ग्रामीण काफ़ी नाराज़ दिखाई दे रहे हैं पुल न निर्माण होने की वजह से। कुछ लोग और मौजूद हैं, आप थोड़ा बताइए इसके विषय में।
सर जी अभी ये इन इन्हीं के देख लीजिए, इनका घर यहीं बगल में है और इनको कहाँ से कम से कम छः सात किलोमीटर उधर मतलब पुल पर से होना जाना पड़ता है, वहाँ पे साईपुर वाले से। अब यहाँ पर आने के लिए कम से कम सात किलोमीटर जाना पड़ता है। अभी इधर से सात सौ मीटर है, सात सौ मीटर और सात किलोमीटर में अंतर नहीं दिख रहा है आपको, बहुत अंतर दिख रहा है। यहाँ से लगभग पच्चीस गांव का आवागमन ठप है, जो कि अभी इसके पहले बाढ़ आया था, इस बार तो नहीं लगाया गया, लेकिन इसके पहले बोर्ड लगा दिया गया था हाई अलर्ट। इसमें मतलब घटना होता है ना, अगर कोई आदमी चला जाता है तो भाई नहीं तैरना आता है, पार होने ना नहीं है तो कहाँ से हो।
तो जैसे दिखाई दे रहा है नदी के समीप ही यहाँ पर कुछ बस्तियाँ दिखाई दे रही हैं, तो यहाँ पर जो है छोटे बच्चे या वगैरह ज़्यादा रहते होंगे और उनकी डूबने की आशंका हमेशा बनी रहती।
जी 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 हाँ हाँ अभी अभी हाल ही में जस्ट एक साल पहले हुआ, दो लोग बाइक से आ रहे थे, गिर गए, बह गए।
क्या ऐसा कभी हुआ है कि कोई यहाँ पर डूब कर किसी को जान?
बगल में डिवाइडर लगा था, सब चोर लोग काट ले गए। यहाँ पे जब तक बड़ा पुल नहीं बनेगा, क्योंकि छोटा पुल है, जब जब बारिश आती है थोड़ा सा साला पानी बरसा तुरंत डूब गया, जिससे बहुत लोगों को कठिनाइयाँ झेलनी पड़ रही है। बारिश की वजह से देख लीजिए हम लोगों का धान ही डूब गया है। इस साल की खेती गृहस्थी चलती थी जिससे हम लोगों का जीवन चलता था, इस समय तो वो भी डूब गया है।
तो इस समस्या से निजात के लिए आप लोग क्या चाहते हैं?
इस समस्या से निजात यही चाहते हैं कि जो भाई अपने स्तर से यहाँ के माननीयों से मेरा निवेदन है कि जिन लोगों का यहाँ पे धान डूबा है, खेत डूबा है, उनका भरपाई माननीयों द्वारा किया जाना चाहिए, जिससे उनका भरण पोषण अच्छे ढंग से चल सके, क्योंकि उनको हम लोग इसी लायक बनाए हैं यहाँ से।
तो जैसा कि आप लोग विजुअल के माध्यम से देख सकते हैं, वह नदी है और यहाँ पर तमाम ग्रामीण बता रहे हैं कि दर्जनों गांव के लोग प्रतिदिन यहाँ से गुजरना होता है और यहाँ पर इस समस्या से काफ़ी पीड़ित दिख रहे हैं ग्रामीण। तो हमारा यही आग्रह है, इस क्षेत्र का जो भी जनप्रतिनिधि है इस समस्या पर एक बार गौर या ध्यान जरूर दें। मिलते हैं अगले वीडियो, अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।